पुलिस वालों को भी
ये है गाड़ी, इसने अभी मारी है मेरी गाड़ी, यहाँ से बैक होके उधर गई है।
स्पीड में थी गाड़ी।
मोड़ पे से एकदम तेज लेके आए हैं ये सर गाड़ी, और तेज लेके एकदम मेरी गाड़ी उल्टी घूम के पीछे की तरफ गई है। देखो पूरी गाड़ी कैसे डैमेज की है, ये देखो।
दोस्तों एक्सीडेंट्स का होना तो बहुत कॉमन बात है, लेकिन इन परिस्थितियों में किस तरह से डील करना चाहिए ये हर किसी को नहीं पता होता। लेकिन आज की इस वीडियो के अंदर आप ऐसी महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन पाएंगे जो इन सिचुएशन से डील करना सिखाएगा। गलती आपकी हो या सामने वालों की, दोनों ही कंडीशन के अंदर सबसे कॉमन चीज़ तो ये है, यानी एक्सीडेंट आपने किया है या किसी और ने आपको ठोक दिया है, उस कंडीशन के अंदर सबसे पहले तो ड्राइविंग लाइसेंस, जो व्यक्ति ड्राइव कर रहा है, मालिक कोई भी हो सकता है व्हीकल का, लेकिन जो ड्राइव कर रहा है उसके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। यानी मालिक जो है, अगर मालिक खुद कर रहा है तो भी उसके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। गाड़ी तो कोई भी लेकर चला जाता है मांग करके, तो ऐसे व्यक्ति को देना चाहिए। लो ये कहता है जिसके पास ड्राइविंग लाइसेंस हो। सबसे पहली चीज़ ये कि आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। दूसरी, आपकी गाड़ी फुल्ली इंश्योर्ड होना चाहिए, यानी इंश्योरेंस होना चाहिए आपकी गाड़ी का। क्यों ज़रूरी है ये भी मैं आपको बताऊंगा। और तीसरी चीज़ कि कागजात होना चाहिए गाड़ी के, किसी के भी पास हो गाड़ी के कागजात होना चाहिए, गाड़ी का रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। अब इंश्योरेंस इसलिए ज़रूरी है दोस्तों क्योंकि अगर आपकी गलती से एक्सीडेंट हुआ तो इंश्योरेंस कंपनी पे कर देगी, क्योंकि आपने इस बात का इंश्योरेंस दिया था भाई एक्सीडेंट होता, दुर्घटना होती है तो इंश्योरेंस कंपनी इस बात के लिए पे करेगी संबंधित व्यक्ति को। तो सबसे पहली चीज़ तो ये। लेकिन ये जो स्थिति आपने देखी यहाँ पर गलती किसकी है ये कन्फ्यूजन है, लेकिन आपको लग रहा है आपके साथ किसी ने कोई एक्सीडेंट कर दिया, गलती उसकी है, तो ऐसी स्थिति के अंदर अगर वो सेटलमेंट कर रहा है उस समय तो आप कर सकते हैं, इंश्योरेंस क्लेम के लिए तो आप जा ही सकते हैं। तो इसमें सबसे जो कॉमन चीज़ है, 24 घंटे के अंदर आपकी जो इंश्योरेंस कंपनी है ना, उसको आपको इन्फॉर्म करना होता है कि भाई आपकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया। ये 24 विद इन 24 आवर्स करना है, यानी बल्कि आपको मैं कहता हूँ कि जैसे एक्सीडेंट हुआ तुरंत सूचना दे देना चाहिए, फोटो वोटो खींच करके उसको व्हाट्सअप कर देना चाहिए संबंधित व्यक्ति को कि सर मेरी गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया, इस जगह पे हुआ, अभी मैं यहाँ पर हूँ, अब बताओ मुझे क्या करना है। या तो वो बताएंगे, आपको गाइड करेंगे, अदरवाइज आप फोटो वोटो खींच के वीडियो बना करके अपने पास रखें, उनको मांगने पर दे दें। एक काम तो ये करेंगे सबसे पहला। इसके अलावा पुलिस को आप सूचना कर सकते हैं फ़ोन के द्वारा ऑनलाइन। इसका रिकॉर्ड क्या है, ऑनलाइन अगर आप करते हैं तो रिकॉर्ड मेंटेन होता है, पुलिस मौके पे भी आ सकती है। डेली डायरी के अंदर आपका एक्सीडेंट होने वाली बात अगर उसमें आती है, आपकी इंजरी नहीं हुई है, केवल आपके व्हीकल को नुकसान हुआ है, तो केवल रोज़ नामचे रपट में चाहे वो डाल दे पुलिस वाला, ये भी एक स्ट्रॉन्ग प्रूफ हो गया आपके पास कि हाँ भाई आपकी गाड़ी को एक्सीडेंट हुआ था। तो ये दो चीज़ें हैं सबसे जो बहुत ज़रूरी है अगर आपको इंश्योरेंस को क्लेम करना है तो।
अब कई बार क्या होता है, लोग सोचते हैं कि यार डायरेक्ट इंश्योरेंस कंपनी से क्लेम कर लें तो कर सकते हैं, क्योंकि इंश्योरेंस कंपनी को हमने 24 फोर आवर्स सूचना दे दी और उनकी नॉलेज में ये बात आ गई, उनके अकॉर्डिंग हमने जो उनकी डिमांड थी, चीज़ें मांगी उन्होंने वो दे दी और प्रोडक्ट हमने जो जगह बताई थी किस जगह पे एक्सीडेंट हुआ था, वो आके मौका मुआयना करके देख लेंगे हाँ भाई हाँ एक्सीडेंट हुआ है। ये तो एक बात। दूसरी बात, लेकिन अगर आप पुलिस को सूचना देकर के एफ I R दर्ज करने जाते हैं तो जाहिर सी बात है आप करा सकते हैं, ये भी आपका अधिकार है। तो आपका एक्सीडेंट हुआ है, सूचना देकर के पुलिस वाले को बुला करके आप केस करा सकते हैं ऐसे व्यक्ति को, जिसमें आप बताएंगे कि भाई किस तरह से गफलत और लापरवाही से और तेज़ गति से ये वाहन आ रहा था जिसने आपको टक्कर मारी रॉन्ग साइड आकर के, या जैसे भी आपके साथ एक्ट हुआ है, जिसमें अगर कोई व्यक्ति गफलत और लापरवाही से अपनी गाड़ी को तेज़ चला रहा है तो टू सेवन नाइन I P C का ऑफेंस कर रहा है, लापरवाही रेश एंड नेग्लिजेंसी के कारण। और अगर खतरनाक ड्राइव कर रहा है तो तीन सौ छत्तीस I P C का ऑफेंस कर रहा है। अगर किसी की इंजरी हो गई और वो सिंपल इंजरी हुई है तो थ्री थ्री सेवन I P C का वो ऑफेंस कर रहा है जिसने टक्कर मारी है। ड्राइवर है तो ड्राइवर, मालिक चला रहा था तो वो जो व्यक्ति ड्राइव कर रहा है उसके ऊपर ये मामला दर्ज होगा। ये उन व्यक्तियों के बारे में बात नहीं है जो सीट साथ में बैठे थे, उन पर कोई केस दर्ज नहीं होने वाला, जो चला रहा है उसी पे दर्ज होता है। और अगर किसी के ग्रीवियस इंजरी आ गई है, मतलब उसको ज़्यादा चोट हो गई है, गंभीर चोट आई है, तो थ्री थ्री एट I P C का ऑफेंस बन जाएगा उस ड्राइवर के खिलाफ। इसके अलावा अगर किसी की दुर्घटना में मृत्यु हो जाती है तो तीन सौ चार ए I P C का ऑफेंस बन जाएगा। ये सब धाराएं ऐसी हैं जो एक्सीडेंट से रिलेटेड है। इन सभी धाराओं को जमानती अपराध में काउंट किया जाता है, यानी ऐसे व्यक्ति को पुलिस पकड़ के लेके जाएगी तो थाने पे जमानत पे छोड़ देगी। ऐसे व्यक्ति से गाड़ी के कागजात मांगे जाएंगे, ड्राइविंग लाइसेंस मांगा जाएगा, इंश्योरेंस मांगा जाएगा, जिसको पुलिस के द्वारा सीज कर लिया जाएगा। फिर ऐसे व्यक्ति को कोर्ट में बुलाया जाएगा, वो जो जिस जो व्यक्ति ड्राइव कर रहा था उसका एक्सीडेंट, जिसने एक्सीडेंट किया है, और उस व्यक्ति की फिर कोर्ट में दोबारा जमानत होगी, अंदर नहीं जाएगा जेल के अंदर, लेकिन जमानत हैंड टू हैंड हो जाएगी। ये तो एक बात। तो सबसे कॉमन चीज़ निकल के आ रही है कि भाई ऐसे व्यक्ति को ड्राइव कर, मतलब उस गाड़ी दो आप आपकी कि जिसके पास इंश्योरेंस होना, गाड़ी का इंश्योरेंस होना चाहिए, आरसी होना चाहिए, प्लस सबसे महत्वपूर्ण हो गया ड्राइविंग लाइसेंस। और डील कैसे करना है, इंश्योरेंस कंपनी को आप सूचित करेंगे और पुलिस को भी सूचित कर सकते हैं अगर आपको मामला दर्ज कराना है तो। इस कंडीशन में ये होगा कि आपको ईजिली क्लेम मिल जाएगा। अगर आपको इंश्योरेंस कंपनी क्लेम देने से इनकार कर रही है तो आप एक क्लेमेंट लॉयर से मिलकर के उस कंपनी के खिलाफ कंज्यूमर फोरम में शिकायत कर सकते हैं, या फिर दुर्घटना हुई है आपके विरुद्ध तो आपके कोई इंजरी भी आई है तो उसका भी आप अलग से क्लेम ले सकते हैं एम एस सी टी कोर्ट के द्वारा। फिर भी अगर कोई कन्फ्यूज़न है आपका तो आप कमेंट करके सवाल कर सकते हैं। कोई भी कन्फ्यूज़न हो सकता है रह, रह गया हो आपके माइंड में। अगर ये वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक करें, शेयर करें। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। Thanks for watching guys.